देखिए, बिल्कुल Mohsin Raza साहब जो उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री हैं, जी Zee Uttar Pradesh Uttarakhanड पर इस वक्त हमारे साथ हैं। पंजाब में जो हुआ, चन्नी ने कहा कि पंजाब के लोगों को, पंजाब में जो UP के लोग आएंगे उनको ये नहीं करने देंगे, वो नहीं करने देंगे। Priyanka Gandhi मंच पर मुस्कुरा रही थी, लेकिन कांग्रेस के लोग उसको डिफेंड कर रहे हैं।
देखिए, कांग्रेस क्या डिफेंड करेगी? ये अखंड भारत की विचारधारा से लड़ रहे हैं और खंड खंड भारत करने वाले लोगों के साथ में कांग्रेस हमेशा खड़ी दिखाई दी। भारत के टुकड़े होंगे गैंग के साथ ये हमेशा दिखाई दिए लोग हैं। और आज जिस तरह से चन्नी ने बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों को अपमानित करने का काम किया है, इससे पहले rahul gandhi जी ने भी किया है। वायनाड जाकर जब यहां से जनता ने उनको नकार दिया तो वायनाड जाकर उन्होंने भी उत्तर प्रदेश के लोगों को अपमानित करने का काम किया था और कहा था ये लोग कुछ जानते नहीं है, यहां पर लोगों के पास विजन है, तो वो, वो भी हमारे हैं और उत्तर प्रदेश और बिहार भी हमारा है। तो मुझे लगता है कि जिस तरह से उन्होंने पंजाब में चन्नी ने अपमानित करने का काम किया उत्तर प्रदेश बिहार के लोगों को, तो उन्हें पता होना चाहिए गुरु गोविंद सिंह भी बिहार के ही थे, गुरु गोविंद सिंह जी बिहार से ही आते थे, तो उन्हें अगर इसका ज्ञान नहीं है तो पता कर लेना चाहिए।
लेकिन आज तो राहुल और प्रियंका दोनों UP आ गए हैं। कल UP और बिहार के लोगों के खिलाफ बात कर रहे थे, प्रियंका मुस्कुरा रही थी,
देखिए, मैंने कहा ना, ये निजी स्वार्थों को तलाश रहे हैं, परिवार के लिए कहीं ना कहीं एक दूसरे भाई बहन की राजनीति को बचाने के लिए आए हैं, ये जनहित के लिए और देश हित के लिए नहीं आए। उत्तर प्रदेश से तो बत्तीस तैंतीस साल हो गए इनको उत्तर प्रदेश की जनता ने निकाल दिया है और देश से भी मुझे लगता है 24 तक ये समाप्ति की तरफ जा रहे हैं जिस तरह के कृत्य कर रहे हैं। क्योंकि चन्नी ने जिस तरह से आपने देखा था कांग्रेस की हुकूमत ने देश के यशस्वी प्रधानमंत्री की जान को जोखिम में डाल दिया था कुछ माह पूर्व, जो पूरे विश्व में न्यूज बनी थी कि कितना बड़ा हादसा होने से बचा था।
उन्होंने तो बगलामुखी पाठ भी पढ़ दिए थे।
नहीं, बगलामुखी पार्ट इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जिस तरह से आज मंच पर वो बिहार और पंजाब के लोगों को, बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों को अपमानित कर रहे थे या उनके लिए जो शब्दों का इस्तेमाल कर रहे थे, उस पर प्रियंका वाड्रा ताली बजा रही थी और वो उत्तर प्रदेश की बेटी बताती है अपने आप को।
नहीं, वो तो कहती है लड़की हूं, लड़ सकती हूँ।
मैंने कहा ना कि लड़ सकती है, तो अगर लड़ सकती होती तो चन्नी से लड़ने लगती कि वो भी तो हमारे हैं, हम तो एक भारत और श्रेष्ठ भारत की विचारधारा के लोग हैं, ये तो खंड खंड करने वाले लोग हैं। इन्होंने विभाजन भी देश का किया है और आज भी जातिवाद, क्षेत्रवाद, संप्रदायवाद अगर कहीं मिलेगा तो वो कांग्रेस, सपा, बसपा या तृणमूल कांग्रेस में मिलेगा। और हमारे यहां हमारी राजनीति जो है भारतीय जनता पार्टी, एक भारत श्रेष्ठ भारत, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास।
लेकिन जो पंजाब में हुआ, चन्नी कह रहे थे, Priyanka Gandhi मुस्कुरा रही थी, तो उसको अब सियासी मुद्दा बना रही बीजेपी।
नहीं, सियासी मुद्दा नहीं है, ये भावनात्मक मुद्दा।
जी ठीक। अजीत, मैं लौटूंगी आपके पास। पंखुड़ी पाटिल।